Hello everyone, welcome to PH patho hub. नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। Hematology का टॉपिक शुरू है, Hematology का प्लेलिस्ट शुरू है, जिसमें आज हम blood के बारे में पढ़ रहे हैं। हमने प्लाज्मा भी देखा और भी सारे जितने वीडियो आगे लगातार आते जाएंगे अब Hematology से रिलेटेड। तो आज हम पढ़ेंगे blood के बारे में। Hematology का पहला टॉपिक blood है। अगर आपने blood को समझ लिया तो लगभग सारे टेस्ट, सारे जितने Hematology से रिलेटेड है, ये सारी चीज़ें blood से ही जुड़ी हुई हैं और ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो blood kya hai? Blood is a liquid fluid connective tissue. Blood एक स्पेशलाइज्ड कनेक्टिव टिश्यू है। आपने टिश्यू चैप्टर पढ़ा होगा तो आप जानेंगे कि blood kya hai, एक तरह का लिक्विड कनेक्टिव टिश्यू है जो क्या करता है, एक दूसरे को कनेक्ट करने का काम करता है। It consist of plasma, RBC, WBC and platelets. Blood जो होता है ये दो चीज़ों के मिलने से बनता है। पहला तो आप समझे सॉलिड पार्ट और दूसरा समझे लिक्विड पार्ट। सॉलिड पार्ट की अगर मैं बात करूं तो इसमें क्या आता है, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स, ये तीनों। और अगर मैं बात करूं लिक्विड पार्ट की तो प्लाज्मा आता है। आपको प्लाज्मा का सेपरेट वीडियो मैं दूंगा, आरबीसी का सेपरेट वीडियो, डब्ल्यूबीसी का सेपरेट वीडियो, प्लेटलेट्स का सेपरेट वीडियो, और फिर इसके जो जो टेस्ट रिलेटेड होते हैं ये सारी चीज़ें मैं आपको दूंगा, अवेलेबल कराऊंगा। <clears throat> आप प्लेलिस्ट चेक करते रहें। तो ये है दोनों में खासियत। और अगर बात करूँ तो प्लाज्मा होता है ये फिफ्टी फाइव परसेंट, जिसे हम पचपन प्रतिशत कह सकते हैं, और जो हमारा आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स होता है ये फोर्टी फाइव परसेंट भी होते हैं। लेकिन उसमें से भी आरबीसी जो होता है ये फोर्टी फोर परसेंट होता है और वन परसेंट में ही प्लेटलेट भी आते हैं और डब्ल्यूबीसी भी आते हैं। तो ये आपको बेसिक जानकारी आपको blood के बारे में होनी ही चाहिए। और blood is a fluid in nature. क्या होता है, ये फ्लूइड होते हैं नेचर में, मतलब लिक्विड होते हैं, आप जानते ही हैं। अब मोर देन वाटर से इसकी विस्कोसिटी जो होती है, इसका uh, हम गाढ़ापन कह सकते हैं, ये मोर देन वाटर होता है। और जो इसका टेम्परेचर भी होता है वो मोर देन हमारे बॉडी टेम्परेचर से ज़्यादा होता है। आगे अगर हम पढ़ें तो apart from the constituent there are several ingredient like vitamin, minerals and electrolytes. इसमें क्या होता है, bloods में हमारे बहुत सारे चीज़ विटामिन, मिनरल एंड इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं। मैं पहले ही बात कर चुका हूँ कि क्या होता है, प्लाज्मा हमारा पचपन परसेंट, उसके बाद blood जो सेल्स होते हैं वो हमारे पैंतालीस परसेंट, जिसमें चवालीस परसेंट आरबीसी हो जाता है और एक परसेंट प्लेटलेट्स और डब्ल्यूबीसी आते हैं। तो ये मैं पहले ही बता चुका हूँ। आगे की बात करें तो ऑस्मोटिक प्रेशर जो blood का है ये अधिकतर ऑब्जेक्टिव में पूछे जाते हैं। ऑस्मोटिक प्रेशर क्या है, पच्चीस M M H G. M M H G क्या है, ये यूनिट है। An adult an adult contains five to six litre of blood. क्या होता है, कई बार blood का लीटर पूछा जाता है कि हमारे शरीर में blood की कितने लीटर अवेलेबल होते हैं, तो हम कहेंगे कि पाँच से छः लीटर के करीब, according to health, according to body structure, shape और उनका कैसा स्वास्थ्य है उससे रिलेट करेगा, तो पाँच से छः लीटर हम मिनिमम कह सकते हैं। महिलाओं में कम और पुरुषों में थोड़ा सा ज़्यादा। Blood is Seven percent, eight percent, ten percent of body weight. हर किताबों में आपको अलग अलग चीज़ें लिखी मिलेंगी, गूगल पे, इंटरनेट पे अलग अलग, इसलिए मैंने सारे लिख दिए। लेकिन आप माने कि सेवन परसेंट हमारा ब्लड जो होता है हमारे बॉडी का सेवन परसेंट होता है। अगर आपका बॉडी का वेट लगभग साठ के जी के करीब है, आप उसका सात परसेंट निकालेंगे, सातवां भाग जो सात परसेंट का जो भाग होगा वो क्या होगा, आपके ब्लड का भाग होगा। तो ये हमेशा याद रखना, कई बार आठ परसेंट भी आपको मिलेंगे, कई किताबों में दस परसेंट भी मिलेंगे। <clears throat> तो ये हर किताब किताब की बात है और वेरी करते रहते हैं ऐसे बुक टू बुक। और मेडिकल है, हमेशा इसमें रिसर्च होता रहता है। तो और पीएच की बात करूं तो पीएच क्या होता है, यह स्लाइटली अल्कलाइन होते हैं। मतलब स्लाइटली अल्कलाइन का क्या मतलब, एसिडिक ना होकर अल्कलाइन होते हैं। तो 7.35 टू 7.45 मतलब ऊपर की ओर जाते हैं, मतलब 6 से नीचे नहीं आएंगे, 7 से नीचे नहीं आएंगे, तो वो क्या हो जाए, एसिडिक हो जाएंगे। अल्कलाइन मतलब वो ऊपर की ओर जाएंगे, तो स्लाइटली अल्कलाइन होते हैं। स्पेसिफिक ग्रेविटी की बात करूँ तो one point zero five zero to one point zero six zero, one point zero five zero to one point zero six zero, ये क्या होती है, स्पेसिफिक ग्रेविटी होती है। ये कई बार पूछे जाते हैं आपको ऑब्जेक्टिव में, कई बार आपके इंटरव्यू में पूछे जाते हैं, तो ये आपको मुंह में याद होने चाहिए हमेशा आपके। आपको कोई पूछे ब्लड के बारे में तो ये सारी बेसिक इन्फॉर्मेशन आपके पास अवेलेबल होना चाहिए। आइए स्टोरेज ऑफ ब्लड की बात करते हैं। तो हमारे शरीर में ब्लड जो है वो स्टोर कहाँ होता है, या फिर हम इसे ब्लड बैंक भी कहते हैं, तो वो स्प्लीन है। ये ऑब्जेक्टिव में आपको पूछा जाता है, तो याद रखें स्टोरेज ऑफ ब्लड या फिर ब्लड बैंक के नाम से स्प्लीन जाना जाता है। अब प्रोडक्शन ऑफ ब्लड कहाँ होता है, तो रेड बोन मैरो में हमेशा याद रखें। आ, हमारे जो ब्लड का प्रोडक्शन होता है वो red bone marrow, bone marrow दो तरह के होते हैं, yellow bone marrow and red bone marrow. ये क्या पर होता है, ये हमारे हड्डियों के बीच में होता है। आप देखेंगे, आप फिगर कभी आप एनाटॉमी फिजियोलॉजी में बताऊंगा तो उसमें मैं बताऊंगा कि रेड बोन मेरो कहाँ पर अवेलेबल होते हैं। तो ये ऐसे याद रखें नॉर्मली कि बड़े हड्डियों में वो आपको बीच में स्ट्रक्चरली आपको रेड कलर के स्पंजी लाइक स्ट्रक्चर में बोन मेरो दिखाई देंगे, जहाँ पर हिमेट हिम, हीमोपोइसिस होता है, मतलब ब्लड का बनना, डेवलपमेंट ऑफ ब्लड होता है। अगर फंक्शन की बात करें तो ये किस तरह के होते हैं, तो फंक्शन में ये रेस्पिरेशन में हेल्प करते हैं, हमारे एसिड बेस बैलेंस में हेल्प करते हैं, वाटर बैलेंस में हेल्प करते हैं, हमारे बॉडी के टेम्परेचर को मेंटेन करते हैं, ट्रांसपोर्टेशन में एक जगह से दूसरी जगह चीज़ों को ले जाना उसमें हेल्प करते हैं, कोगुलेशन में हेल्प करते हैं, खून को थक्का जमाने में प्लेटलेट्स का ही काम है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं कई बार फंक्शंस के लिए पूछी जाती हैं, आप इन्हें ज़रूर अपने नोटबुक में नोट करें। और प्लीज़ आपके सपोर्ट की ज़रूरत है, आपका सपोर्ट मुझे और भी उत्साहित करेगा ढेर सारी आप लोगों को वीडियो बनाने के लिए। वीडियो अगर समझ में आया हो तो आपसे बस एक ही चीज़ मांगता हूँ, आपका प्यार मिले, लाइक मिले, कमेंट मिले, सब्सक्राइब मिले, अपने दोस्तों के ग्रुप में शेयर करें ताकि उनका भी कुछ हेल्प हो पाए। ईमेल आईडी दिया हुआ है, आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं, notes ले सकते हैं। नंबर दिया हुआ है किसी पर्सनल हेल्प के लिए, काउंसलिंग के लिए आप कॉल भी कर सकते हैं। Thank you, thank you everyone. PH patho hub को देखने के लिए बहुत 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 धन्यवाद।